Hello everyone, welcome to cook with Kinnari. मेरे किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ aloo tacos Mexicana की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। कई लोगों को ये रेसिपी बनाने में बहुत सी दिक्कतें आती हैं, लेकिन आज हम ये रेसिपी बहुत ही सिंपल तरीके से और घर पे ही रखी हुई सामग्री से और बहुत ही कम समय में बनाएँगे। मैं आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं।
ये देखिए, ऐसे yummy mouth watering and delicious aloo tacos Mexicana बनाने के लिए मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें फ्रेंड्स। Aloo tacos Mexicana बनाने के लिए पहले एक डो तैयार करेंगे। मैंने यहाँ एक कप गेहूं का आटा और आधा कप मैदा लिया है। आप चाहे तो सिर्फ मैदा या सिर्फ गेहूं का आटा ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मोइन के लिए मैंने यहाँ दो चम्मच जितना ऑयल लिया है, वो डाल देंगे। ऑयल को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और डो लगाते जाएंगे। ये देखिए, पराठे का जैसे डो लगाते हैं वैसा ही डो चाहिए हमें। अब इसे 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक चलते हैं आगे की प्रोसेस में। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन उबले हुए आलू ले लिए हैं। इसको हम स्मैश कर लेंगे। ये देखिए, आलू स्मैश होकर रेडी है। अब इसमें सारे मसाले करेंगे। पहले स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ही डालना है अभी, क्योंकि इसमें चाट मसाला भी पड़ेगा तो उसमें भी नमक रहता है। हाफ टेबल स्पून जितना हम रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे। हाफ टेबल स्पून हम काली मिर्च की पाउडर डालेंगे। हाफ टेबल स्पून चाट मसाला डालेंगे। मिक्स कर लेंगे। मसाले आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं friends. One tablespoon red chilli powder डाल देंगे। मिला लेंगे अच्छे से।
ये देखिए, स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। अब चलते हैं हम tacos बनाने की प्रोसेस में। यहाँ हमारा डो सेट होकर बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, अब डो में से हम एक समान लुई बना लेंगे। ये देखिए, आटे के मैंने एक समान पेड़े बना लिए, अब इसे बेल लेंगे। ये देखिए, पहले एक लुई को हमने आटे से कोट कर कर ले लिया है, अब इसे बेल लेंगे। ये देखिए, चपाती की साइज़ की ही रोटी बेलनी है, लेकिन चपाती से थोड़ी सी थिक रखनी है। ये देखिए, सारी रोटियाँ मैंने बेल ली है। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। गैस ऑन करके मैंने एक नॉनस्टिक तवा ले लिया है। थोड़ा सा तवा गर्म हो जाए, फिर एक रोटी डाल देंगे। थोड़े से बबल्स दिखने लगे, फिर रोटी को पलट देंगे ऐसे। ये देखिए, नीचे की तरफ भी सिक जाए ऐसे, फिर से पलट देंगे ऐसे। बस ज़्यादा नहीं सेकनी है रोटियाँ हमें। अब निकाल लेंगे प्लेट में, ऐसे सारी रोटियाँ हम सेक लेंगे। ये देखिए, सारी रोटियाँ रेडी है। ज़्यादा नहीं पकानी है, क्योंकि आगे की प्रोसेस में हम बटर में इसे फिर से सेकेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में एक प्लेट में एक रोटी ले लेंगे और एक चम्मच जितना सॉस अप्लाई कर लेंगे अच्छे से। एक चम्मच जितना मैंने वेज मेयोनीज लिया है, उसे भी अप्लाई कर लेंगे। मेयोनीज बिल्कुल ऑप्शनल है। नेक्स्ट स्टेप में अब रोटी के आधे पार्ट में हमें चीज़ ग्रेट करनी है। यहाँ मैंने प्रोसेस्ड चीज़ लिया है, आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं। अब आलू का स्टफिंग जो हमने बनाया था वो रख देंगे, दो चम्मच जितना। स्प्रेड कर देंगे अच्छे से। हाथों से ऐसे दबा दबा के हम स्प्रेड करेंगे और आधा पार्ट बिल्कुल खाली छोड़ देंगे, वहाँ कुछ नहीं रखना है। थोड़ी सी चीज़ हम फिर से ग्रेट कर लेंगे। चीज़ के ऊपर थोड़े से ओरेगानो स्प्रिंकल कर लेंगे, ये भी ऑप्शनल है। अब केयरफुली ऐसे फोल्ड करेंगे हम रोटी को, ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे सारे tacos हम बना लेंगे।
ये देखिए, मैंने सारे tacos रेडी कर लिए हैं। अब इसे बटर में सेक लेंगे। गैस ऑन करके मैंने जो रोटी पकाई थी वही तवा ले लिया है। थोड़ा सा बटर अप्लाई कर लेंगे। अब tacos को रख देंगे ऐसे और लो फ्लेम पे इसे दोनों साइड क्रंची होने तक हमें पकाना है। ये देखिए, ऐसे बटर अप्लाई कर लेना है। एक से दो मिनट के बाद हम tacos को पलट देंगे ऐसे। ऐसे क्रिस्पी और ब्राउन हो जाना चाहिए। अब दूसरी साइड भी ऐसे हम सेक लेंगे अच्छे से। लो फ्लेम पे ही पकाना है। दूसरी साइड भी हमारा tacos ब्राउन और क्रिस्पी हो गया है। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ऐसे दूसरे tacos भी हम सेक लेंगे बटर में। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, एकदम गर्मा गर्म tasty and yummy aloo tacos Mexicana बनकर बिल्कुल रेडी है। ये घर पर बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में बन जाते हैं और हेल्दी भी है। इसे आप लंच या डिनर दोनों में खा सकते हैं। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट्स मुझे भेजते रहिए। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।